Hello class, how are you? कैसे हैं आप सभी? लाजवाब, फर्स्ट क्लास। ओके, सो जैसा कि हम दोस्तों business के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं, अभी ओवरव्यू वाली क्लास में हमने देखा कि business स्टडीज़ को स्टडी करने का, उसके बारे में जानने का जो रीज़न है वो क्या है। तो कहीं ना कहीं जो भी हमारे डेली बेसिस की एक्टिविटीज़ हैं वो किसी ना किसी, हो सकता है हमारा भी या किसी और का, उनके business से जुड़ी हुई होती हैं। तो business क्या है, उसका कंटेंट क्या है, पूरा सिनेरियो हम इस 11th class में अपने business स्टडीज़ के कंटेंट में डिस्कस करने वाले हैं। ओके, सो व्हाटएवर, किसी भी पर्टिकुलर business की अगर मैं शुरुआत मानूं दोस्तों, तो वो शुरुआत कहाँ से होती है? किसी काम से होती है। वो काम कुछ भी हो सकता है, वो गुड्स and सर्विसेज में से, चाहे वो गुड्स में डील करे या सर्विसेज में डील करे, कहीं ना कहीं वो आपका काम जो है किसी ना किसी एक्टिविटी से रिलेट होगा। business की जो एक बेसिक चीज है जहां से business आपका शुरू होता है, वो कोई पर्टिकुलर एक्टिविटी होती है। ओके, सो अगर मैं बात करूं सेंटेंस हमारे पास क्या आएगा, that every human being is engaged in some activity to satisfy their human need or want, human need और want। जैसा माइक्रो इकोनॉमिक्स में अगर आपने क्लासेस शुरू कर ली है माइक्रो इकोनॉमिक्स में, तो उसमें मैंने बताया स्टार्टिंग में ही, इकोनॉमिक प्रॉब्लम में ही बताया कि जो भी हमारी सामने एक स्केरसिटी की समस्या, कुछ चीज़ों के दुर्लभ, किसी चीज़ की कमी होने की समस्या हमारे सामने आती है, तो वो क्यों आती है कि हमारे सामने जो वांट्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और वांट्स को पूरा करने के लिए जो रिसोर्सेज हैं वो बहुत कम है। ये वाली कंडीशन इकोनॉमिक्स में जो हम पहले कंटेंट में पढ़ते हैं कि wants are greater than resources, right. अब उन वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए, अपनी चीज को, अपनी नीड को सेटिस्फाई करने के लिए जो ह्यूमन है वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी एक्टिविटी में एंगेज रहता है, राइट। दोस्तों, हमारा जो आपका टॉपिक है business स्टडीज का, वो इसी एक्टिविटी से शुरू होने वाला है, वो इसी एक्टिविटी से शुरू होने वाला है। कैसे शुरू करने होने वाला है दोस्तों? जो एक्टिविटी है उसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। दो तरह की एक्टिविटीज होती हैं। एक होता है आपका इकोनॉमिक एक्टिविटी, एक होता है आपका इकोनॉमिक एक्टिविटी, एक्टिविटीज व्हाटएवर आप जो बोले, और दूसरा होता है नॉन इकोनॉमिक activities, activity. In short अगर दोनों में मैं डिफरेंशिएट करूं तो दोनों में डिफरेंस का मतलब दोस्तों होता है मनी से। किससे? मनी से। इकोनॉमिक एक्टिविटीज में जो मनी की मेजरमेंट है, मैं मेजरमेंट की बात कर रहा हूं, प्रेजेंस की बात नहीं कर रहा हूं, जो मनी की मेजरमेंट है वो एग्जिस्ट करती है, और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज में जो मनी की मेजरमेंट है वो एग्जिस्ट नहीं करती है, वो एग्जिस्ट नहीं करती है। कहने का मतलब यह है दोस्तों कि हम अपने रेगुलर बेसिस पर अपने आसपास बहुत सारी एक्टिविटीज देखते हैं, उसमें खुद भी एंगेज होते हैं, किसी और को एंगेज होते हुए देखते हैं। तो अगर वो एक्टिविटीज, अगर वो तमाम एक्टिविटीज मनी मेजरमेंट से रिलेटेड हैं तो उनको इकोनॉमिक एक्टिविटीज कहा जाता है। और अगर वो एक्टिविटीज आपका मनी में डील नहीं कर रही है, मनी मेजरमेंट उसमें नहीं आ रहा है, तो उसको नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज कहा जाता है। इसका एग्जाम्पल समझते हैं। भाई अगर मैं बात करूं, आप कोई business कर रहे हो या आपके सामने कोई मार्केट है, उसमें कोई शॉप खोल के बैठा है, business वहां पर चल रहा है, चीजें बेची जा रही हैं, खरीदी जा रही हैं, बदले में मनी आ रहा है, तो इन्वॉल्वमेंट किसकी हो रही है? मनी की हो रही है। So that is known as what? Economic activity. उसे क्या बोला जाएगा? उसे इकोनॉमिक एक्टिविटी बोला जाएगा। आपके फादर पेरेंट्स जॉब पे हैं मान लीजिए, ठीक है, business भी हो सकता है, पर मान लीजिए जॉब पर हैं, तो जॉब पर हैं, जाते हैं, काम करते हैं, काम करने के बदले उन्हें एक मंथली बेसिस पर एक पर्टिकुलर रेम्यूनरेशन, एक अमाउंट उन्हें मिलता है। ओके, तो यहां पर क्या है? मनी की इन्वॉल्वमेंट है, मनी की मेजरमेंट है, इसको बोला जाता है इकोनॉमिक एक्टिविटी। ऐसे ही मान लीजिए कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट CA है, वो अपनी सर्विसेज, अपनी नॉलेज का इस्तेमाल करके दूसरे को अपनी सेवाएं देता है। डॉक्टर्स के पास भाई मरीज आए कि जी कोरोना वायरस की दवाई लिख दो, अब इसकी तो कोई है नहीं, पर हाँ कुछ ना कुछ तो उसको राय दी जाएगी, ठीक है, भाई जुकाम बुखार हो गया, दवाई लिख दो, चेकअप कर दो जी, कुछ ब्लड टेस्ट वगैरह। तो ये सर्विसेज कौन देगा? डॉक्टर। उसके बदले वो उससे कोई चार्जेस ले रहा है। That is what economic activity, money measurement इसमें आ रहा है। चार्टर्ड अकाउंटेंट, भाई एक कंपनी ने अपने खाते दिए कि भाई ये हमारे पूरे एक पर्टिकुलर साल की या आपका क्वार्टरली या हाफ ईयरली, ये हमारे डेटा है, इतनी हमने सेल करी है, इतना सामान खरीदा है, कुछ जरा प्रॉफिट वगैरह कुछ बताइए कितना हुआ। तो अकाउंटेंट साहब बैठेंगे, हिसाब किताब करेंगे, इतना प्रॉफिट हुआ जी, इतना टैक्स निकलेगा, इस डेट तक जमा करना है, बताइए, और बदले में अपने फीस उनसे लेंगे। तो यहां पर अपने नॉलेज का जो ज्ञान था उनको, उसके जरिए उन्होंने किसी की हेल्प करी, अपनी सर्विसेज दी, मनी की इन्वॉल्वमेंट इसमें आई, इसको बोला जाता है इकोनॉमिक एक्टिविटी। ओके, लेकिन नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी की बात करूं, रिलीजियस purpose पर, सोशल purpose पर, आपने किसी की मदद करी, आपने किसी को खाना खिला दिया, आपने मंदिर जाके प्रार्थना करी, ठीक है, तो ये मेडिटेशन, अपने हेल्थ के लिए थोड़ा रनिंग वगैरह कर ली, सो ये भी एक्टिविटी है, इसमें भी आप अपने आप को एंगेज कर रहे हो, but these are non economic activity. यहाँ पे मेजरमेंट जो है मनी की वो एग्जिस्ट नहीं हो सकती, उसे आप कैलकुलेट नहीं कर सकते। भाई आप जो है मंदिर में गए, आपने प्रार्थना करी, ध्यान लगाया, मेडिटेशन करी, जहां पर भी आप गए, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा वगैरह वगैरह वगैरह। अब लेकिन सीधी सी बात क्या है कि वहां पर आपको भाई आपको शांति मिली मन की कि भाई मैंने आज अपने भगवान से प्रार्थना करी है, मेडिटेशन की है, तसल्ली मिली, satisfaction, that's a good thing. लेकिन क्या उसमें मनी मेजरमेंट को आप आंक सकते हो कि भाई मुझे मेरे मन को इतने रुपए की तसल्ली मिली? नहीं, that is non economic activities. आपने किसी जो सोसाइटी में कुछ सोशल वर्क किया, लोगों की मदद करी, ठीक है, आपको अच्छा लगा, अपने सेटिस्फेक्शन के लिए आपने वो करा, आपको लगता है सोसाइटी की हेल्प हमें करनी चाहिए, but that doesn't involve money measurement. So all these are known as what? आपका नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज। And अब जब हम इस चैप्टर की बात कर रहे हैं, इस चैप्टर की नहीं सिलेबस की बात कर रहे हैं पूरे 11th class के और 12th class में भी जब हम पहुंचेंगे पढ़ेंगे, तो ये सारा का सारा दायरा, ये सारा का सारा प्रोसेस business स्टडीज का दोस्तों रिवॉल्व होगा, घूमेगा इकोनॉमिक एक्टिविटीज के आसपास। We will focus on economic activities when we are discussing about the concept of business or the concept of business studies. कि भाई हमारा फोकस उन एक्टिविटीज पर रहेगा जो मनी मेजरमेंट। तो भाई कंपनी एक खोल के बैठा है, कोई फर्म अपना खोल के बैठा है, अपना business चला रहा है, अपनी क्या नाम प्रोफेशन से दूसरे लोगों को सर्विसेज दे रहा है। That's why something in return, कुछ वापस उसको मिले <clears throat> और वापस कब मिलेगा? जहां पे मनी की मेजरमेंट होगी। तो that is what economic activity. तो इकोनॉमिक एक्टिविटी में अपने आप को एंगेज करके रखेंगे। ओके दोस्तों, तो यहां पर हमने डिस्कशन करी इकोनॉमिक एक्टिविटीज की। नोट्स आपके पास होने चाहिए, नोट्स आपके पास होने चाहिए, जो टेबल वगैरह बनाई है हमने इकोनॉमिक एक्टिविटीज और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज की, आओ उसको एक बार देखें। हाँ, नोट्स नहीं है तो प्लीज कोऑर्डिनेट करिएगा मुझसे, आप तक डेफिनेटली पहुंचेंगे। भाई जैसे अगर हम देखें सबसे पहली मीनिंग इकोनॉमिक और नॉन इकोनॉमिक की क्या कह रहा है, सब यहां पर बिल्कुल पता चल रहा है। Economic activities are those by which we can earn. Earn word को अंडरलाइन कर सकते हैं, अर्न का मतलब मनी आ गया, आर लाइवलीहुड। और इसी का second point, these activities are undertaken to earn money and to create wealth. पैसा आए, हम अपनी संपत्ति क्रिएट करें, all these are economic activities. जबकि दूसरी तरफ नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या कर रहा है, are those performed out of love, sympathy, sentiments, patriotism etcetera. ठीक है, यहां पर भाई लव की बात करें, सिंपैथी की बात करें, सोसाइटी की बात हो गई, यहां पे मंदिर जाने की बात हो गई, यहां पे मस्जिद जाने की बात हो गई, यहां पर जो हमारा क्या नाम है समाज है, उसमें किसी वर्ग को, चाहे वो आपका लोअर क्लास है या एजिड लोग हैं, व्हाटएवर, उनको थोड़ी हेल्प की ज़रूरत है, उन्हें खाना खिलाने की मदद है, उनकी हेल्प करनी है किसी purpose को लेकर, किसी एक्टिविटी को लेकर। These are some sentiments जो हमारे अंदर होते हैं और हमें लगता है कि सोसाइटी के लिए हमें करने चाहिए, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। और सेकेंड पॉइंट इसका क्या कहता है, ये हमारी साइकोलॉजिकल, हमारी सोशल और हमारी इमोशनल नीड्स को पूरा करते हैं, मॉनेटरी नीड को ये पूरा नहीं करते। ओके राइट। एग्जाम्पल जैसा कि हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं, एक वर्कर फैक्ट्री में काम करने जाता है, एक टीचर पढ़ा रहा है, एक डॉक्टर अपनी सर्विसेज दे रहा है, चार्टर्ड अकाउंटेंट कंपनी को अपने नॉलेज के जरिए उनके अकाउंट्स, उनका टैक्सेशन जो है वो सॉल्व आउट कर रहा है। तो ये तमाम चीज़ें आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। जबकि घर में लोगों के लिए खाना बनाना, किसी की हेल्प करना, मंदिर में जाना, ये सब आपका नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी में हुआ। हाँ, आउटकम मेन चीज़ क्या है, नतीजा क्या निकल के आता है? When we are performing economic activities, तो बदले में मनी के एक्सचेंज में हमने क्या करा, या तो हमने कोई गुड्स and सर्विसेज प्रोड्यूस करी होंगी, या हमने एक्सपर्टाइज के जरिए किसी की हेल्प करी होगी। So production, distribution and consumption of goods and services, जबकि दूसरी तरफ हमारा मेंटल and साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन पूरा होता है। टाइप्स के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं, जो business, प्रोफेशन, एम्प्लॉयमेंट है, ये हमारा आता है आपके इकोनॉमिक एक्टिविटीज के अंदर। बाकी तमाम चीजें हमारे इकोनॉमिक एक्टिविटीज के अंदर आती हैं, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज के अंदर आती हैं। ओके, तो ये जस्ट हमने दोस्तों एक ओवरव्यू लिया, हमने कंटेंट देखा कि भाई एक्टिविटीज को हम किस तरीके से क्लासिफाई करते हैं। ठीक है, आइए इसको अब हम यहां से हटाते हैं, आगे बढ़ते हैं। और अब हम जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया, ये कंटेंट हमने यहां पे डिस्कस किया कि जब भी हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज, जब भी हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज पर फोकस करते हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटीज पर फोकस करते हैं, it is related with somehow production and procurement of goods and services, उनको बनाना, समाज तक पहुंचाना, बेचना, ये सारी की सारी चीजें इकोनॉमिक एक्टिविटीज के अंदर आती हैं। और दोस्तों यही इकोनॉमिक एक्टिविटीज कनेक्ट हो जाती हैं business से, यही इकोनॉमिक एक्टिविटीज कनेक्ट हो जाती हैं business से। और इन शॉर्ट अगर रिवर्स करके बोलो कि business क्या है, ठीक है, business के साथ साथ हालांकि हम अभी इस चैप्टर में एम्प्लॉयमेंट और प्रोफेशन भी पढ़ेंगे, समहाउ कंसेप्ट मॉनेटरी टर्म्स में ही है, लेकिन कुछ डिफरेंसेस हैं, वो क्या वो आगे चल के, लेकिन फिलहाल अभी business हमारा मेन, business वर्ड जो है वो हमारा मेन हेड होगा जिस पर हम फोकस रखेंगे।
So what is business? What is business? Business क्या है? इकोनॉमिक एक्टिविटी से रिलेटेड है। It is connected with economic activity. और ये रिलेटेड किससे है? आप किसी भी प्रकार के गुड्स and सर्विसेज का मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्शन, प्रोक्योरमेंट, आप उसको ट्रांसपोर्ट कर रहे हो, ट्रांसफर कर रहे हो, all and everything related to goods and services, it is known as what? Economic activities, and it is connected with business. तो जैसे डेफिनेशन, एक बेसिक सिंपल को सिंपल सी साधारण डेफिनेशन लिखी हुई है हमने यहाँ पे नोट्स में। अच्छा, एक चीज और, डेफिनेशन में कोई हार्ड and फास्ट रूल नहीं कि भाई जो मैंने लिखा आपको वही लिखना है, नहीं। वर्ड्स सर क्या बिल्कुल वर्ड्स A to Z होने चाहिए क्या इस तरीके से बिल्कुल एग्जैक्टली? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है जी। आप वर्ड्स जो हैं अपने तरीके से लिख सकते हैं, अपना कंसेप्ट लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आपको जो कंसेप्ट है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, इंपॉर्टेंट वर्ड्स का यूज करना मालूम होना चाहिए, डेफिनेशन आप अपने अकॉर्डिंगली बना सकते हैं। लेकिन हाँ, जब भी आप एग्जाम में प्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो एक बड़ा अच्छा तरीका होता है अपनी प्रेजेंटेशन को इंप्रूव करने का। वो क्या होता है कि भाई हमने अपना, अब हमें खुद जो नॉलेज थी वो तो हमने लिख दी, ठीक है, लेकिन कंटेंट को थोड़ा बढ़ाने के लिए हमने किसी राइटर की, ठीक है, हमने पहले पुराने किसी जो नॉन राइटर है उसकी डेफिनेशन भी लिख दी कि according to this, according to Henri Fayol, according to F.W. Taylor, according to Peter F Drucker, मतलब कोई भी जो भी आपका राइटर है कि ये वर्ड आता है इस डेफिनेशन का, तो उसमें याद रखिएगा कि उसमें डेफिनेशन आपकी एक्यूरेट होनी चाहिए, वर्ड टू वर्ड होनी चाहिए। ऑल दो हमने ये ऑब्जर्व करा है over the period of time, जब हम भी स्कूल में थे, अगर हम किसी पर्टिकुलर राइटर का नाम इस्तेमाल कर रहे हैं, एक दो शब्द इधर उधर हो जाता है तो भी एज एन टीचर जो है मार्क्स नहीं काटते। बट मैं अपनी सहूलियत के लिए, अपने सेटिस्फेक्शन के लिए आपको वो बता रहा हूँ कि जो वर्ड्स हैं वो A to Z होने चाहिए अगर आप किसी राइटर की डेफिनेशन लिख रहे हो। अदरवाइज ऐसा कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप जो है अपना जो कंसेप्ट है वो यूज कर सकते हो, डेफिनेशन का यूज कर सकते हो, राइट, ओके। तो जैसे business की जैसे हम बात कर रहे थे कि business की बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन नोट्स में क्या कह रहा है, business may be defined as an economic activity. सबसे पहला वर्ड वही आ गया, तो यहां तो बड़ी आसानी से आप लिख दोगे कि कोई पूछे आपसे what is business, आज ये चैप्टर पढ़ने के बाद आप नीचे घूमने गए और किसी पड़ोसी ने पूछ लिया कि what is business, तो you can immediately say that business is an economic activity. अच्छा, किस चीज से रिलेटेड होती है? आगे लिखा हुआ है it is related with या इन्वॉल्विंग विद परचेज, प्रोडक्शंस और sale of goods and services. बना लो, बेच लो, जोड़ लो गुड्स and सर्विसेज को, ऑल this what business. और क्यों कर रहे हो आप ये, आप कर क्यों रहे हो? प्रॉफिट कमाने के लिए, अपनी इनकम अर्न करने के लिए, अपना लाइवलीहुड जनरेट करने के लिए, with a motive of earning profit by satisfying human needs of society. By satisfying human needs of society मतलब भाई कंज्यूमर है मार्केट में बहुत सारे, उन्हें अलग अलग चीजों की जरूरत थी, आपने बनाई, मार्केट तक पहुंचाई, उन्होंने खरीदी, तो उनकी भी नीड पूरी हो गई और आपने प्रॉफिट कमा लिया। तो बिल्कुल सिंपल तीन चीजें, बिल्कुल सिंपल तीन चीजें। Business is what? Economic activity which deals with production या प्रोक्योरमेंट या सेल, तीनों चीजें सिंपल सी, या प्रोडक्शन और सेल भी लिख दो, जैसे इसमें प्रोक्योरमेंट वर्ड नहीं लिख पाए तो कोई बात नहीं। ऑफ गुड्स and सर्विसेज, क्यों? To earn profit by satisfying wants. तो बिल्कुल सिंपल सी डेफिनेशन business की। आगे जो एक और इसमें पैराग्राफ ऐड हुआ, the organisation pursuing these activities are called business enterprises और फर्म। बिल्कुल सिंपल सी बात, जो भी इन इकोनॉमिक एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है उसको हम क्या कहते हैं? भाई किसी ने अपनी business खोला हुआ, किसी ने अपनी फर्म खोली हुई है, किसी ने अपनी कंपनी खोली हुई है, तो that all these are what business enterprises who perform a wide variety of function like financing, production, marketing, human resource management, blah blah and blah. नहीं समझ आया कोई बात नहीं, धीरे धीरे समझ आ जाएगा, या चलो समझ ही लेते हैं। एग्जाम्पल में बिल्कुल सिंपल वाले एग्जाम्पल से शुरू करता हूं। चाय की दुकान, that is a business, that is a business firm, ठीक है, कोई बुरा काम नहीं है, है ना भाई। प्रधानमंत्री बन जाओ, क्या पता कल को आप, है ना, नॉलेज स्किल होनी चाहिए, ठीक है। आपने एक सीधी सी बात है, आपने अपनी नॉलेज के हिसाब से छोटे से business को बहुत बड़ा बना दिया। सो इसके लिए कोई मैं कहता हूं कि स्पेसिफिकली किसी परिवार से होने की या स्पेसिफिक डिग्री की जरूरत नहीं है, नहीं, आपको अपने आसपास की एटमॉस्फेयर की नॉलेज होनी चाहिए। एक चाय की दुकान आपने लगाई, सीधी सी बात है, कहां पर? एक कॉमर्शियल ऑफिसेज हैं वहां पे लगाई। तो आप जब एक चाय की दुकान भी मेंटेन कर रहे हो तो कई सारी चीजों का ध्यान रखोगे। किन सारी चीजों का ध्यान रखोगे कि भाई मंडे टू फ्राइडे मैं अपनी शॉप इतने बजे से इतने बजे तक खोलूंगा, उस दिन मुझे स्टॉक ज्यादा रखना पड़ेगा। क्यों रखना पड़ेगा? सीधी सी बात है, उस दिन सारे लोग काम पे आते हैं, लेकिन सैटरडे को सामान कम खरीदना पड़ेगा। क्यों? सैटरडे को कई ऑफिसेज बंद रहते हैं। संडे को मत आ जाना, संडे कॉमर्शियल ऑफिस है, इक्का दुक्का अगर खुलेगा भी तो उसके लिए आप क्यों बैठोगे, संडे छुट्टी रख लेना। सो that is what, आपने अपनी इकोनॉमिक्स, आपने अपने फाइनेंस, आपने अपने पैसे का ध्यान रखा कि किस तरीके से आपको उसको रिवॉल्व करना है, ठीक है। तो that is what आपका फाइनेंसिंग। प्रोडक्शन की बात, कब बनानी है, ज्यादा बनानी, कब कम बनानी है। भाई सुबह सुबह लोग जब ऑफिस आएंगे तब थोड़ा ज्यादा फटाफट से चाय तैयार करनी है, पी के जाएंगे, सीधी सी बात है। बीच में टी टाइम होता है 11 बजे, लंच होता है 2 बजे, शाम को ऑफिस की छुट्टी होती है 5 बजे। तो इन स्पेसिफिक टाइम ड्यूरेशन में आपको प्रोडक्शन ज्यादा करना पड़ेगा, बीच में नॉर्मल रख सकते हो। तो you are managing your production, right. आप भी कहोगे सर आप तो समझा रहे सर आपकी चाय की दुकान है, नहीं, मतलब हमारी है नहीं तो देखा तो है ना कि भाई नॉर्मली या ऑफिस आवर्स में काम होता है। तो that is how you manage your production. HR, अगर हम बात करें ह्यूमन रिसोर्सेज, आपके पास स्टाफ जो है काम करने वाला, अब एक दो रखा हुआ है आपने साथ में काम करने के लिए, तो जब वही ऑफिस का लंच टाइम है या टी टाइम है, तो तब उसको सामान देने के लिए मत भेज देना कि भाई जा सामान लेके आ, नहीं, उस टाइम तो भाई फटाफट कप धोने, फटाफट चाय डाल के देनी है, बीच में भेज देना। तो that is how you use human resource management. साथ ही जब सेल बढ़ने लग गई, थोड़ा सामान ज्यादा रखने लग गए आप, तो आपने एक आदमी को और हायर करा कि भाई तेरा काम ये है, तेरा काम ये है, डिवाइड कर दिया काम को, इकोनॉमिक्स अप्लाई करी। तो ये तमाम चीजें, एक छोटा सा business चलाने के लिए भी आप बहुत सारे फैक्टर्स का ध्यान रखते हो ना। अब चाय की दुकान आपने चला ली, मान लीजिए आपका ऑटोमोबाइल्स का काम है, ठीक है, आप गाड़ियां बनाकर बेचते हैं, तो उसमें भी तमाम चीजें, कब हम पैसा कहां से लाएंगे, कहां से फाइनेंस करें, शेयर्स इश्यू करें, ठीक है, बैंक से लोन लें, शेयर्स क्या होते हैं आपको पता चलेगा धीरे धीरे, अभी तो कॉमर्स की दुनिया में आपने कदम रखे हैं, ओके। साथ ही भाई प्रोडक्शन ऑटोमोबाइल्स का, भाई दिवाली के आसपास यार सेल ज्यादा होती है, नए साल पे नवरात्रों के आसपास लोग बहुत ज्यादा गाड़ी खरीदते हैं, ठीक है, तो प्रोडक्शन बढ़ाओ, फटाफट से प्रोडक्शन बढ़ाओ, 2-3 महीने से प्रोडक्शन बढ़ा दो, ठीक है। That is what, ये क्या होता है, आप प्रोडक्शन को प्लान करते हो। तो कोई भी चीजें जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज में एंगेज्ड हैं, अपने business को परफॉर्म कर रही हैं, these are business enterprises, और वो इतने ये बहुत सारे फैक्टर्स परफॉर्म करते हैं। और मैं आपको बता दूं, ये जो चीजें हैं ना, marketing, human resource management, 12th class में डेप्थ में पढ़ने वाले हो पूरे के पूरे। यहां पर तो बस एक आइडिया है। 11th class में what you are going to do कि हमें एक आइडिया लेना है हर क्षेत्र का, हर एक फैक्टर का, कहां पे कौन कौन सी चीजें business को अफेक्ट करती हैं। तो 11th class में तो business के आसपास के दायरों के बारे में आप पढ़ोगे, लेकिन 12th class में business के अंदर ही पहुंच जाओगे कि भाई अब business को हमने आसपास की जानकारी ले ली, फैक्टर्स का पढ़ लिया, अब हमें business शुरू करना है। तो business शुरू करते टाइम किन किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए, वो तमाम चीजें हमारी 12th class में होंगी। Okay, so that is the definition for business. बिल्कुल सिंपल सी डेफिनेशन हमने पढ़ी। business क्या है? इकोनॉमिक एक्टिविटीज है। किस रिलेटेड है? गुड्स and सर्विसेज के, उसके प्रोडक्शन और सेल से, और क्या प्रॉफिट कमाने के लिए किया जाता है, ह्यूमन नीड्स को सेटिस्फाई करके। ओके, तो ये कंटेंट हमारा यहाँ पे खत्म हुआ। अगले पॉइंट पर हम आते हैं। अगला पॉइंट दोस्तों हमारा इसके अंदर आ रहा है, जो हेडिंग है फीचर्स या आपका कैरेक्टरिस्टिक्स या nature, कुछ भी तीनों में से कोई भी वर्ड यूज करे एक मतलब होता है, nature, फीचर और कैरेक्टरिस्टिक्स। ओके, मैंने जैसे फीचर्स लिख दिया है, तो फीचर्स ऑफ business. तो कैरेक्टरिस्टिक्स बोले या nature बोले, हमें सेम ही इसमें पॉइंट लिखना है, ठीक है। तो 6-7 पॉइंट दोस्तों हमारे सामने है, एक्सप्लेनेशन हमने लिखी हुई है, लेकिन कंटेंट को समझना है। ये 6-7 पॉइंट हम याद कैसे रखेंगे सर, क्या हमें याद रहेंगे? हाँ दोस्तों, समय समय पर मैं हर पर्टिकुलर हेडिंग की जहां तक पॉसिबल होता है जो निमोनिक्स है, निमोनिक्स मतलब शॉर्टकट मेथड, शॉर्टकट तरीके याद करने के, वो आपको बताता रहूंगा जितना हो सकता है। अब हर हेडिंग की तो हम क्रिएट नहीं करेंगे शॉर्टकट, क्योंकि हर हेडिंग की अगर शॉर्टकट क्रिएट कर दे तो शॉर्टकट भी कितने याद रखोगे, नहीं तो सेलेक्टेड जो हमें आसानी से याद हो जाए, आपका मेमोराइज हो जाए, तो उनको हम करेंगे। जैसे ये अब 6-7 पॉइंट है, तो इसका एक शॉर्टकट मैंने जो बना रखा है वो ये बना रखा है कि पापा से जरूरत का सामान हाँ मंगाना ऑफिस से लौटते समय, ऑफिस से लौटते समय, ठीक है। ये एक लाइन हमने यहां पे लिख ली और इससे जो ये तमाम हेडिंग है वो हमारी कवर हो जाएंगी बड़ी आसानी से। कैसे मैं आपको बता दूं, इसमें जो मेन मेन वर्ड्स हैं, ये तो हमने सेंटेंस याद कर लिया, ठीक है। एक तो हमें इसमें पापा को याद रखना है, ठीक है। पापा के कई सारे फैक्टर्स बनेंगे। एक आपका जरूरत, एक आपका सामान और एक आपका लौटते, ठीक है, ओके क्लियर। तो इससे कैसे दोस्तों, देखो पी से एक वर्ड हम बनाएंगे, ए से हम एक वर्ड बनाएंगे और पी से हम एक वर्ड बनाएंगे। ए आपका रह जाएगा तो वो ए आपका ऑटोमेटिकली ये भी कवर हो सकता है, व्हाटएवर। जरूरत की अगर हम बात करें तो जरूरत क्या होती है, हमारी नीड होती है। जरूरत क्या होती है, हमारी नीड होती है। सामान क्या होता है, सामान कुछ भी हो सकता है, सामान एक गुड भी हो सकता है, सामान एक सर्विस भी हो सकता है, गुड्स and सर्विसेज। और लौटते, लौटते को अगर हम इंग्लिश में बोलें तो रिटर्न होता है। क्या होता है, रिटर्न, ठीक है। तो इन पॉइंट से हम अपने कई सारे जो फैक्टर्स हैं वो क्रिएट करेंगे। पहले पापा वाला जो पॉइंट है उसको पूरा करते हैं, पी ए पी, ठीक है जी। तो अगर हम बात करें पहले पी से हमारा क्या आता है, प्रोडक्ट, वो तो हम ऑलरेडी डेफिनेशन में हम कर चुके हैं, प्रोडक्शन। ए से एक्टिविटी, कौन से वाली activity, it is an economic activity and this A is Profit earning, profit earning. Okay, आइए ये तमाम सारे के सारे पॉइंट जरा एक बार डिस्कस करें। ऑलरेडी हमने एक्सप्लेनेशन इसकी लिखी हुई है, लेकिन समझना बहुत जरूरी है और समझने के लिए हमने एक शॉर्टकट इसका ऑलरेडी तैयार कर लिया है। सबसे पहला पॉइंट हमारे सामने जो दोस्तों आता है कि what is a business is, तो पी प्रोडक्शन। प्रोडक्शन के साथ अब वो नॉलेज को एक्सटेंड कर लेंगे हम, क्या कि जो हमारा रेड पेन है, रेड से ही लिखते हैं, ठीक है, कि जो हमारा business है वो प्रोडक्शन से या प्रोक्योरमेंट से या सेल से रिलेटेड होता है, सेल से रिलेटेड होता है। कि भाई सीधी सी बात है, business में हम चीजों को बना भी सकते हैं, चीजों को बना भी सकते हैं। जो मैन्युफैक्चरर्स हो गए, जो इनिशियल लेवल पर अपनी फैक्ट्री स्टैब्लिश करते हैं। जैसे दोस्तों मैं बात करूं, एक एग्जांपल लेता हूं मैं शुगर का, तो शुगर कैन क्रशिंग से शुगर मिल्स में बनती है, तो शुगर मिल वालों ने शुगर को तैयार कर दिया, बना दिया। So that is what production. वो क्या है? प्रोडक्शन। प्रोक्योरमेंट इकट्ठा करना अलग अलग जगह पर, अलग अलग क्षेत्रों पर, उनकी नीड के हिसाब से, उनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से, बड़ा आसान। भाई एक शुगर मिल ने शुगर बना दी, अब वहीं आसपास के लोग चीनी खाएंगे क्या? नहीं, चीनी तो पूरे इंडिया में खाई जा रही है। तो उस शुगर मिल से ट्रांसपोर्ट के जरिए, वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी की हेल्प लेते हुए हम उस चीनी को जगह जगह एरियाज में पहुंचाएंगे। That is what procurement. Okay, और फाइनली दुकान पर पहुंचकर वो एक पर्टिकुलर कंज्यूमर को, जो लास्ट बायर है उसका, उसको बिक जाएगी। That is what sale. तो अगर हम बात कर रहे हैं पी की, so business is involving with production, procurement and sale of goods and services. Example इसमें आप शुगर का दे सकते हो। हमेशा याद रखना दोस्तों, जब भी आप स्पेशली business स्टडीज में इतने साल हो गए हैं मुझे पढ़ाते हुए, नॉर्मली मैंने क्या नोट करा है, जिस बच्चे की प्रेजेंटेशन अच्छी है उसके मार्क्स ज्यादा आएंगे। वर्ड्स तो देखो यही है ना, घुमा फिरा के यही इस्तेमाल करने हैं, लेकिन जब भी आप किसी चीज को एक्सप्लेन कर रहे हो so always use an example. आप श्योर भी नहीं हो ना कि यार मैं इस एग्जाम्पल में श्योर नहीं हूं, मुझे मतलब ज्यादा कंटेंट मिल नहीं रहा, फिर भी लिखो। आपने कोई पॉइंट लिखा और नीचे फॉर एग्जाम्पल this, जैसे इसमें आपने लिख दिया, एक लाइन लिख दी इसी पॉइंट में कि business is related with the activities of production, procurement and sale of goods and services, that's it. For example चीनी का एग्जांपल लिख दिया इसमें, है क्या इसमें दिक्कत वाली बात? ठीक है कि भाई शुगर मिल वालों ने बनाया, that is production. By the help of transportation it is forwarded to many small and major cities, that is what आपका procurement. And finally they are sold out to the ultimate buyer, ultimate consumer, that is what sale. तो इस तरह से एग्जाम्पल का इस्तेमाल करेंगे। एक्टिविटीज की बात करते हैं, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कि business एक्टिविटी जो है वो एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, it is engaged in the terms of money. तो पहला पॉइंट इसमें कह रहा है, इसके दो तीन पॉइंट कि it is Taken with the object of earning money, पैसे के लिए ये करी जाती है। और बाकी इसमें ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए, प्रॉफिट कमाने के लिए इन्वॉल्वमेंट होती है। और हम अपने इसमें इकोनॉमिक्स भी आ गई और हम अपने रिसोर्सेज को बेस्ट पॉसिबल वे में यूज करते हैं। इकोनॉमिक एक्टिविटी की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो इकोनॉमिक्स में यही तो पढ़ा हमने कि मतलब अगर पढ़ लिया आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स अगर शुरू कर लिया तो उसमें मैंने ये एक्सप्लेन करा है कि अपने रिसोर्सेज का बेस्ट पॉसिबल यूज करना is what economics. Okay, अगले पॉइंट पर आते हैं, प्रॉफिट अर्निंग। भाई ये तो दीन दुनिया ही है, इसीलिए तो रिस्क लिया है, इसीलिए तो हमें पैसा वैसा कमाना है। क्यों? ऑब्वियस सी बात है कि हम जो भी कुछ कर रहे हैं अपने लाइवलीहुड के लिए कर रहे हैं, तो काम हम ऐसा कर रहे हैं जिससे इन रिटर्न हमें कुछ मिल सके। मिलता है या नहीं मिलता है वो एक अलग चीज है, लेकिन इन the first step अगर आप देखो तो पहला purpose क्या है कि हम कुछ ना कुछ प्रॉफिट जो है, जो अर्निंग जो है वो करना चाहते हैं, राइट। इसके अलावा ये तीन पॉइंट हमारे क्लियर हो गए यहाँ पे, ठीक है। ये पॉइंट नीड का आ गया, तो नीड का पॉइंट हमने लिखा हुआ है कि सेल और exchange of goods and services for satisfying human needs. दोस्तों अगर आप सीधी सी बात है एक business स्टार्ट कर रहे हो तो business स्टार्ट करने का मतलब क्या है कि आप अपना कोई प्रोडक्ट, इधर अ गुड और सर्विसेज बेच रहे हो। आप कौन सा गुड एंड सर्विसेज बेचोगे? जो लोग खरीदेंगे, है ना, जो लोग खरीदेंगे। जिस चीज को लोग खरीदना पसंद नहीं कर रहे, क्या उस चीज का business आप शुरू करोगे? डेफिनेटली not, ऐसा नहीं करेंगे हम। क्यों भाई अपना पैसा बर्बाद करेंगे, अपना टाइम वेस्ट करेंगे? तो इसीलिए मार्केट में जिस चीज की रिक्वायरमेंट है, जो ह्यूमन की नीड है, जो वो चाहता है प्रोड्यूस करना, ठीक है, सीधी सी बात, उसको हम मार्केट में बेचते हैं, उन चीजों को प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करते हैं, उन चीजों की सेल करी जाती है। तो इसीलिए जो business है वो ह्यूमन नीड्स की जो गुड्स एंड सर्विसेज हैं उनकी सेल से रिलेटेड है। Dealing in goods and services on regular basis, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज सामान हमारा रेगुलर बेसिस वाला। कभी कभार कोई चीज काम में आए तो हमने एक, जैसे मैं फॉर एग्जांपल दूं, बुक में भी एग्जांपल दिया हुआ है कि आपने, आपके घर में न्यूज़पेपर थे, ठीक है, इकट्ठे हुए, आपने वो बेच दिए और उससे आपने 500 रुपए कमा लिए, राइट। आपने बोला मैंने 500 रुपए कमाए न्यूज़पेपर बेच के, that is my business. No, that is not your business. वो आप रेगुलर एक्टिविटी थोड़ी ना है आपकी। एक जो कबाड़ी वाला है, जो स्क्रैप वाला है, वो रेगुलरली इन चीजों को खरीदता बेचता है, वो है उसका business, उसके लिए business माना जाएगा। लेकिन आप सीधी सी बात है, कभी कभार कोई एक्टिविटी करके बोलोगे it is my business, तो नहीं, वो चीज नहीं है। आप ऐसी क्या नाम है, किसी के गार्डन में चले गए, आपने काम वाम करा, बोल दिया लाओ मुझे थोड़े पैसे दे दो इस काम के, नहीं, that's not business. आप रेगुलर बेसिस पर जो कर रहे हो उसको business बोला जाएगा, ठीक है। अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न, अच्छा जी, ये वाला पॉइंट इससे कनेक्टेड है।
और भैया सीधी सी बात है, इससे अगला पॉइंट भी इसी से जुड़ा हुआ है। जब बोलते हैं ना बाबू भैया कि रिस्क तो है, रिस्क तो है, वो तो रिस्क बोलते हैं बाबू भैया, ये रिस्क एक्चुअली है ना। Uncertainty of return, next point हमने क्या है, अनसर्टेनिटी of रिटर्न। भाई एक एम्प्लॉय जॉब पे जा रहा है, उसकी मंथली सैलरी 40,000 रुपये है, मिलेगी मिलेगी, काम करेगा उतनी मिलेगी, थोड़ा ज्यादा करेगा काम तो भी 40 से मिलेगी, थोड़ा कम कर देगा तो भी 40 से मिलेगी, फिक्स है मामला, है ना। लेकिन business में ऐसा नहीं है, अनसर्टेनिटी of रिटर्न। आप चाय की दुकान खोल के बैठे थे, बढ़िया चल रही थी एकदम, लेकिन बगल वाले में एक और चाय वाला आ गया, उसकी चाय थोड़ी सी बढ़िया हो गई तो आपका काम एकदम से नीचे, है ना। या वो बंद करके चला गया, आपके पास और सेल बढ़ गई एकदम से ऊपर, तो that is uncertainty of return. Business में ये तो फिक्स रहता है, ठीक है, कभी ज्यादा कभी कम, कभी कम कभी ज्यादा, ये चलता रहेगा। तो इसमें कोई फिक्स रिटर्न आपको नहीं मिलने वाला है, अनसर्टेन रिटर्न आपका रहेगा ही रहेगा। और इसी के साथ ही नेक्स्ट पॉइंट आपका एलिमेंट ऑफ रिस्क। रिस्क बहुत ज्यादा होता है। किस चीज का रिस्क बहुत ज्यादा होता है? कभी भी कुछ भी परिवर्तन आ सकता है। आपने कार बना के रखी, बहुत बढ़िया, 50,000 कार दिवाली आने वाली, बिकने की संभावना है, लेकिन दूसरी कंपनी ने उसने भी एक प्रोडक्ट निकाल दिया और उसमें उस सेम प्राइस में उसने अपनी कार में ज्यादा फीचर दे दिए, म्यूजिक सिस्टम को लेकर, एसी को लेकर, सीट्स को लेकर, व्हाटएवर, उसने ज्यादा कंफर्टेबल बना दिया। तो सीधी सी बात है, आपकी सेल तो गई ना। That is what risk. ये फैशन एकदम से चेंज हो गया, प्रोडक्ट एकदम से चेंज हो गया। तो हमें समाज का ध्यान रखते हुए चीज़ों को फिक्स करना पड़ता है, चीज़ों को समझना पड़ता है, प्रोडक्शन करना पड़ता है। और अगर कहीं पर भी कोई गलती होगी तो धंधा चौपट, काम चौपट। That is what element of risk, ये इसके अंदर बहुत ज़्यादा होता है। ओके, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने बेसिकली समझा business क्या होता है, कंटेंट क्या होता है। तो हमने एक्टिविटीज से शुरू करा, दो एक्टिविटी बनाई, इकोनॉमिक और नॉन इकोनॉमिक। इकोनॉमिक में मनी आ गया, नॉन इकोनॉमिक में मनी नहीं है, और इकोनॉमिक वाली ही हमारी business है। और उस business के क्या क्या फीचर्स हैं, क्यों करा जाता है, वो हमने कंटेंट यहाँ पे देखा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे फटाफट। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट होगा तो डेफिनेटली आप पूछेंगे। तो और नेक्स्ट वीडियो में हम शुरू करेंगे कि भाई जो हमारे business के पार्ट हैं, एक्टिविटी, इकोनॉमिक एक्टिविटीज के पार्ट हैं, बेसिकली business, एम्प्लॉयमेंट और प्रोफेशन, वो कैसे एक दूसरे से रिलेटेड हैं, कैसे जुड़े हुए हैं, उसके ऊपर चर्चा होगी। ओके, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। Please take care. कोई डाउट, कोई क्वेरी है तो डेफिनेटली कॉन्टैक्ट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।